हा, आता कोण बोलणार?
नमस्कार सर।
नमस्ते।
केम छो?
केम छो?
सर, मैं आरती देवरे, महिला मोर्चा अध्यक्षा कोरेगांव शहर और बूथ अध्यक्षा। मेरा सवाल आपसे यह है कि विपक्ष किसानों को गुमराह करने की कोशिश कर रहा है, उनका झूठ बेनकाब करने के लिए हमें क्या करना चाहिए?
मैं बताता हूं। मैं सबसे पहले तो विक्रम, मैं आपको बधाई देता हूं, आपकी पूरी टीम को। आरती बसा, बहुत शानदार कार्यक्रम किया और हमारा कोई भी एमएलए एमपी नहीं है तो भी आपका जो उत्साह है, देश के जो कार्यकर्ता इस कार्यक्रम को देख रहे हैं उनको भी प्रेरणा मिलेगी। दूसरा, मेरे लिए बहुत खुशी की बात है कि आपने लक्ष्मणराव इनामदार को याद किया। सातारा के सब लोगों को मालूम है कि मेरे जीवन को बनाने में लक्ष्मणराव इनामदार जी का बहुत बड़ा रोल रहा। कई वर्षों तक उनके साथ मुझे कार्य करने का अवसर मिला और उनके साथ भी कभी मुझे सातारा आने का मौका मिला था। उसके बाद भी जब मैं गुजरात का मुख्यमंत्री था तब भी सातारा आता रहता था और आप सबसे मिलता रहता हूं और आगे भी आने का मौका मिलता रहेगा। आरती जी ने बहुत अच्छा सवाल पूछा है, हमारे अन्नदाताओं की उन्नति को हो। 2022 तक हमारे किसानों की आमदनी दोगुनी हो, इसके लिए भाजपा की सरकार में बीज से लेकर के बाजार तक अनेक महत्वपूर्ण फैसले लिए हैं। फसल चक्र के हर चरण के दौरान किसानों को सशक्त बनाने का प्रयास किया जा रहा है। पूरे एग्रीकल्चर इकोसिस्टम को किसानों के लिए हितकारी बनाने का काम हो रहा है। इसके लिए हमारी केंद्र और राज्य सरकार दोनों मिलकर के काम कर रही है। इसी का परिणाम है कि हमारे महाराष्ट्र की कृषि आज बदल रही है, संवर रही है। जैसे पहले की सरकारें 60-65 साल में महाराष्ट्र में मात्र, और ये आंकड़े आपको याद रहने चाहिए, सतारा के लोग ये आंकड़े याद रखोगे, अरे हाथ ऊपर करो तो मुझे दिखाई दे जरा, जोर से बताओ, रखोगे? साठ पैंसठ साल में महाराष्ट्र में सिर्फ 32 लाख हेक्टेयर जमीन को सिंचाई के दायरे में लाया था, इतना ही काम कर पाए थे। मुझे बताया गया है कि पिछले तीन साल में ही भाजपा की सरकार बनने के बाद ये दायरा 32 लाख से 40 लाख पहुंच गया, यानी 20-25 प्रतिशत वृद्धि। यही कारण है कि कई क्षेत्र जो कभी सूखे के लिए जाने जाते थे, अब जलयुक्त शिवार के लिए जाने जा रहे हैं। इस क्षेत्रों में बड़े पैमाने पर खेती के लिए किसानों के सिंचाई पंप तक बिजली का कनेक्शन पहुंचाया गया है। इसी तरह महाराष्ट्र में कांग्रेस सरकार के 15 साल में, ये आंकड़ा भी याद रखिए, 15 साल में किसानों ने फसल बीमा योजना के तहत 450 करोड़ रुपए जमा किए और उन्हें केवल 1400 करोड़ रुपए मिले। लेकिन मुझे बताया गया है कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना किसानों की भागीदारी भी बढ़ी है और उन्हें मिलने वाले मुआवजे में भी कई गुना बढ़ोतरी हुई है। फसल बीमा योजना के तहत राज्य के किसानों ने मात्र 1600 करोड़ रुपए भरे और उन्हें 12,000 करोड़ रुपए मिले। ये याद रखोगे आंकड़ा? दोस्तों, ये बदलाव नहीं है तो क्या है? मुझे यह भी बताया गया है कि महाराष्ट्र में पहले के 15 वर्षों में किसानों से मात्र 450 करोड़ रुपए का अनाज खरीदा गया था एमएसपी में। याद रहेगा आंकड़ा?
हाँ।
15 साल में 450 करोड़, कितना?
हाँ।
लेकिन भाजपा सरकार बनने के बाद सिर्फ तीन ही साल में 8,500 करोड़ रुपए का अनाज खरीदा है। कहां 450 और कहां 8,500, कहां 15 साल और कहां 3 साल।
भाइयों बहनों, जो आज किसान नेता बन रहे हैं, उनको इस बात का जवाब देना चाहिए। और यहाँ के कृषि मंत्री केंद्र में थे, लंबे अरसे तक कृषि मंत्री रहे केंद्र में, उनको भी जवाब देना चाहिए। इसी तरह महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश के हमारे गन्ना किसान चीनी के दाम लगातार गिरने के कारण संकट में थे। उन्हें अपनी लागत का उचित मूल्य भी नहीं मिल पाता था, लेकिन मिनिमम सेलिंग प्राइस के कारण केंद्र सरकार ने पहली बार किसानों को गन्ने की फसल के उचित दाम दिलवाए। वर्ष 2017-18 में 322 मैट्रिक टन शुगर प्रोडक्शन का रिकॉर्ड बना था। इस साल भी ऐसा ही उत्पादन रहने की उम्मीद है। आप जानते हैं कि खपत से ज्यादा उत्पादन होने के कारण भाव गिर जाते हैं। इसका खामियाजा किसानों को भी होता है और चीनी मिलों को भी होता है। ये जानकर आपको खुशी होगी, यही देखते हुए सरकार ने मिनिमम सेलिंग प्राइस तय करने का ऐतिहासिक फैसला लिया। अब घरेलू बाजार में बेची जाने वाली चीनी की कीमत फैक्ट्री के गेट के गेट पर ही कम से कम 29 रुपये प्रति किलो फिक्स की गई है। अतिरिक्त चीनी को विदेशों में निर्यात करने के लिए भी केंद्र सरकार ने कदम उठाए हैं। निर्यात के लिए चीनी मिलों को अतिरिक्त वित्तीय मदद दी गई है, लेकिन ये रकम चीनी मिलों को तभी मिलेगी जब वो गन्ना किसानों की बकाया रकम का पूरा भुगतान कर देंगे। अब गन्ना किसानों की बकाया रकम सीधे उनके खाते में ही जाएगी। सरप्लस चीनी के निर्यात को आसान बनाने के अलावा सरकार ने चीनी मिलों को एथेनॉल का उत्पादन करने की भी अनुमति दी है, ताकि वो किसानों को वक्त पर उनकी बकाया रकम दे सके। इन सब उपायों का असर ये हुआ है कि गन्ना किसानों की 2016-17 और उससे पहले की बकाया राशि का 99% भुगतान हो चुका है। और मैं आपसे जब किसानों की बात निकली है तो कहना चाहूंगा कि इस बार वर्षा अपेक्षा से कम रही, महाराष्ट्र में देवेंद्र जी की सरकार ने पानी के लिए बहुत बड़ा अभियान चलाया लगातार तीन साल से, लेकिन इस बार फिर से संकट पैदा हुआ है। लेकिन मैं महाराष्ट्र के किसानों को विश्वास दिलाता हूं कि महाराष्ट्र में जो अकाल की स्थिति पैदा हुई है, देश में के भी जिस जिन कोनों में अकाल की स्थिति पैदा हुई है, भारत सरकार राज्य सरकार के साथ कंधे से कंधा मिला करके काम करेगी और हमारे किसान भाइयों को मदद हो, जिन लोगों के पीने के पानी का संकट पहुंचा है उनको मदद हो, ये सारी चिंता हम करेंगे।